Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. Guys, इस वीडियो में हम developmental development of chick embryo के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इसका कंप्लीट जो एम्ब्रियोलॉजी का प्रोसेस है उसका ओवरव्यू इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सो, सबसे पहले क्या होता है, एक जर्मिनल डिस्क होती है, ठीक है। जब तक वो जर्मिनेटेड या फर्टिलाइज्ड नहीं हो जाता तो उसको हम एग नहीं बोल सकते। तो सबसे पहले क्या होती है, एक जर्मिनल डिस्क होती है और जिसके अंदर N number of chromosome present होते हैं और स्पर्म इसके कांटेक्ट में आता है, इंटरेक्ट करता है। और ये जो इंटरेक्शन है जर्मिनल डिस्क और स्पर्म का, वो कहाँ पे होता है, इनफंडिबुलम नाम का एक प्लेस होता है हैन के अंदर, वहाँ पे होता है, ठीक है। तो इनफंडिबुलम के अंदर क्या होगा, जर्मिनल डिस्क और स्पर्म के बीच में इंटरेक्शन होगा और फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन के बाद में हमारे पास क्या बना, जायगोट बना। जायगोट के अंदर two N number of chromosomes present होते हैं, ठीक है। जहाँ पे जर्मिनल डिस्क के पास में एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम थे, जायगोट के पास में कितना होगा, two N number of chromosome होंगे। अब ये जायगोट लगभग बनने के बाद में, अपने प्रोडक्शन के बाद में पाँच आवर के बाद में क्या कर देता है, सेल डिवीजन को स्टार्ट कर देता है, ठीक है। इसके अंदर क्लीवेज का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और इसमें क्लीवेज होके ये सेल डिवाइड करके क्या करता है, एट सेल स्टेज बना लेगा। बाद में वापस इसमें सेल डिवीजन होगा, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे करके बहुत सारे सेल डिवीजन के इसके अंदर राउंड चलते रहते हैं। और फाइनली जो है वो हमारे पास में 256 सेल स्टेज आ जाती है, ठीक है। और इस जायगोट को मैच्योर होने में कितना टाइम लग जाता है, वन डे का टाइम लग जाता है, ओके। उसके बाद में जब जायगोट ये मैच्योर हो गया और हमारे पास में 256 सेल स्टेज आ गया, तो उसके बाद में इसके ऊपर क्या होता है, एक्स्ट्रा मेम्ब्रेन्स जो है वो ऐड होने लगती हैं। अब ऐड होने के बाद में ये क्या बन जाता है, एग बन जाता है। अब इस एग को जो हैन है वो क्या कर देती है, लेड कर देती है अपने बॉडी से बाहर, ठीक है, अंडा लेड कर देती है। और उसके बाद में क्या, कौन सा प्रोसेस होता है, इनक्यूबेशन का प्रोसेस होता है, इनक्यूबेशन, ठीक है। ये स्पेलिंग यहाँ नहीं दिख रहा होगा लेकिन सुन लो, इनक्यूबेशन का प्रोसेस हो गया लेड करने के बाद में। और इनक्यू लेड करने के बाद में इंक्यूबेशन का प्रोसेस होगा। और इंक्यूबेशन क्या होता है भाई, कि कोई भी जो बर्ड है वो अपने अंडे को आ, सेने के लिए उसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे मेंटेन करके रखती है, ठीक है।
तो वो प्रोसेस है वो इंक्यूबेशन होता है। और 21 डेज़ के बाद में, लेड करने के 21 डेज़ के बाद में जो चाइल्ड बर्ड है वो बाहर आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से पूरा जो प्रोसेस है उसको बनने में, मतलब उसको एक चाइल्ड बर्ड को बनने में कितना टाइम लगा, एक दिन तो यहाँ पे लगा था जब जायगोट मैच्योर हुआ था, एक दिन तो ये वाला, और उसके बाद में जब ले, लेड कर दिया एग को, उसके बाद इंक्यूबेशन के बाद में कितना टाइम लगा, 21 डेज़ का टाइम लगा, ठीक है। तो टोटल 22 डेज़ का टाइम लगता है Chick Embryo को डेवलप होने में, ठीक है। I hope ये पूरा प्रोसेस जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। इसको मैंने बहुत ही शॉर्टकट एक चार्ट में अरेंज कर दिया है ताकि आप जब भी रिवाइज़ करो तो आप इसी के थ्रू पूरा का पूरा रिवीजन कर लोगे अपना, ठीक है। इसको हम, मैंने इसके नोट्स भी बनाए हैं, आप यहाँ पे ये भी देख सकते हो। तो सबसे पहले क्या होगा, development of chick embryo process का ओवरव्यू यहाँ पे हम देख रहे हैं। सबसे पहले होता है किसी भी चीज़ के लिए फर्टिलाइजेशन, उसके बाद में क्या होगा, इसमें सेल डिवीजन होगा और उसके बाद में एक्स्ट्रा मेम्ब्रेन्स जो है वो ऐड होगी। फिर क्या होगा, एग ले होने के बाद में इंक्यूबेशन पीरियड आएगा, ठीक है। तो इन सारी की सारी प्रोसेसेस को, जो भी स्टेप्स हैं उसको हम वन बाय वन करके देख सकते हैं। जो मैंने पीछे समझाया वही सब मैंने यहाँ पे नोट्स में डाल रखा है, लेकिन फिर भी एक बार हम इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फर्टिलाइजेशन हो रहा है चिकन के अंदर। जब तक वो एग नहीं कहा जाएगा भाई, जब तक वो जर्मिनेटेड या मैच्योर ना हो जाए, ठीक है। तो इस, इसमें क्या प्रेजेंट होती है, एक जर्मिनल डिस्क पाई जाती है, ओके, जो कि बाद में जब वो मैच्योर हो जाएगी, जर्मिनेटेड हो जाएगी, तब हम उसको एग बोलेंगे, तब तक उसको हम जर्मिनल डिस्क ही बोलते हैं। तो जर्मिनल डिस्क जो है, जब जर्मिनल डिस्क का प्रोडक्शन होता है उसके पंद्रह मिनट बाद में वो फर्टिलाइज होती है, ठीक है। जैसे ही जर्मिनल डिस्क का प्रोडक्शन हुआ उसके पंद्रह मिनट बाद में वो क्या होगी, फर्टिलाइज होगी। Fertilization of germinal disc will be taking place in infundibulum. और ये फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस कहाँ पे होगा, इनफंडिबुलम में होगा हैन के। देन प्री एग कंडीशन होती है, the sperm usually comes here, infundibulum के अंदर जर्मिनल डिस्क के पास में स्पर्म आएगा, स्पर्म इंटरेक्ट करेगा जर्मिनल डिस्क से और इनफंडिबुलम के अंदर ही ये यहाँ पे फर्टिलाइज्ड हो जाएगा, ठीक है। देन सेकंड जो स्टेप है वो है सेल डिवीजन का। Now after the fertilization, fertilization हो गया भाई, उसके बाद में क्या होगा, सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा। हमारे पास जायगोट बन गया फर्टिलाइजेशन के बाद में, तो उसमें सेल डिवीजन स्टार्ट होगा। तो जर्मिनल डिस्क में हमारे पास में एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम थे, फर्टिलाइजेशन के बाद में जो जायगोट बना है उसके अंदर हमारे पास में two N number of chromosomes होते हैं, ठीक है। ये जो जायगोट है ये माइग्रेट हो जाएगा कहाँ पे, ओविडक्ट में, और ये जो सेल डिवीजन का प्रोसेस होगा ना ये ओविडक्ट के अंदर होगा, ठीक है। और इसको कंप्लीट जो मैच्योर जायगोट बनने में एक दिन का टाइम लग जाएगा। और सेल डिवीजन का प्रोसेस जो है वो जायगोट बनने के पाँच घंटे बाद में होता है, ठीक है। जैसे ही जायगोट का फॉर्मेशन हुआ उसके पाँच घंटे बाद में होगा। इस पाँच घंटे में जायगोट जो है वो अपने आप को प्रिपेयर करता है। ये पाँच घंटे जो है जायगोट के प्रिपरेटरी फेज कहलाते हैं, जिसके अंदर जायगोट जो है सब कुछ अपने अंदर डेवलप कर लेता है जो भी सेल डिवीजन के लिए उसको रिक्वायर है, ठीक है। जैसे कि all volume is to surface area ratio gets changed, जो भी इसका वॉल्यूम का सरफेस एरिया रेशियो है वो चेंज हो जाता है। And the cell eventually prepared for the cell division, और जो जायगोट सेल है वो सेल डिवीजन के लिए प्रिपेयर हो जाती है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में हमारे पास में सेल डिवीजन होगा, फिर उससे सेल डिवाइड होगी, जायगोट एक से दो बनेगा, दो से चार, फिर एट सेल स्टेज आ जाएगी। देन बहुत सारे राउंड होने के बाद में 256 सेल स्टेज आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे many round of cell division यहाँ पे चलते रहते हैं जब तक 256 सेल स्टेज नहीं आ जाए, ठीक है। This whole process can be occurred through a day of duration. ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है ये कितना टाइम ले लेता है, एक दिन का टाइम ले लेता है, जहाँ पे हमारे पास में जायगोट पूरी तरह से मैच्योर हो जाएगा एक दिन में। उसके बाद में क्या होगा, एक्स्ट्रा मेम्ब्रेन्स जो है वो ऐड होंगी। This zygote matured and different coat added to finally make his more strong. अब ये जायगोट मैच्योर हो गया, उसके बाद में डिफरेंट जो कोट है यानी कि उसके बाहर का जो आवरण और मेम्ब्रेन्स हैं उसके ऊपर ऐड होने लगेंगे ताकि वो उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सके, ठीक है। Because for the process of germination and after the germination and the development of embryo for these birds like the chicken, the most part of going on outside the chicken body for the normal incubation in the hatchery whatever or in the nest of the bird. क्योंकि हम ये देखते हैं कि जर्मिनेशन के प्रोसेस के दौरान और जर्मिनेशन के प्रोसेस के बाद में जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है, चिकन मान लो या फिर ऐसे ही कुछ और बर्ड्स मान लो, तो वो चिकन की बॉडी के बाहर होता है उसका पूरा का पूरा जो प्रोसेस है डेवलपमेंट का। दैट्स वाई उसको क्या चाहिए, एक स्ट्रांग कोट चाहिए अपने आप को सेफ रखने के लिए, ठीक है। Extra membranes that are being added to the embryo of chicken and avian. So यहाँ पे जो एम्ब्रियो है चिकन का उसके बाहर की साइड में एक्स्ट्रा मेम्ब्रेन जो है वो ऐड हो जाती है। साथ ही साथ अदर बर्ड्स की बात करें उसमें भी ऐसा ही हमें देखने को मिलता है।
देन इसके बाद में क्या होगा, एग बन गया, एग को क्या कर दिया, ले कर दिया। अब क्या आ गया, इंक्यूबेशन पीरियड आ गया। Now we can call this thing, this thing as an egg because we know outside the egg there are different membrane, calcium coated membrane is there. Egg है उसके बाहर कैल्शियम कोटेड मेम्ब्रेन भी होता है। So egg is then prepared, then the egg is laid. जब एग, अ, प्रिपेयर हो जाता है उसके बाद में एग को ले कर दिया जाता है आउटसाइड, बाहर की साइड में, ठीक है, मतलब हेन की बॉडी के बाहर की साइड में। Rest of the process of incubation will take place for, uh, this kind of 21 days. तो इस पूरी प्रोसेस में, uh, कितना टाइम लगेगा, 21 डेज का टाइम लगेगा। Formation of zygote begins here one day. तो जो फॉर्मेशन जायगोट, जायगोट के बनने के बाद में वो मैच्योर हो रहा था, उस पूरे प्रोसेस में क्या कितना टाइम लग रहा था, एक दिन का टाइम लग रहा था। तो टोटल अगर हम देखें कि डेवलपमेंट ऑफ बर्ड एम्ब्रियो, जो चिकन का एम्ब्रियो है उसके डेवलपमेंट में कितना टाइम लगता है, तो टोटल 22 डेज का टाइम लगता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इसके बारे में, और मेन मेन जो स्टेप्स थे कैसे कैसे इसका डेवलपमेंट होता है चिकन के एम्ब्रियो का, वो सारा का सारा हमने यहाँ पे देख लिया है। और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। और इसका जो क्लीवेज का पार्ट है वो एक अलग वीडियो में मैंने ऑलरेडी करवा रखा है। अगर आपको क्लीवेज इन Chick Embryo पढ़ना है तो आप उस वीडियो से पढ़ सकते हो, ठीक है। हो सकता है आगे आने वाले पार्ट में, अ, इसके गैस्ट्रुलेशन के बारे में हम पढ़ लें, अ, देखते हैं वो चीज़ भी, ठीक है। क्लीवेज हम ऑलरेडी कर चुके हैं। So thanks for watching this video guys. Like share subscribe ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।